दारूब भीक रहा है और मार खा रहा है सिपाई लोग तो क्या है कनूबे उस्ता बिहार में कुछ नहीं है यह बरस्टा चार्ज को जो है ना मिटानों है लाल टन को जितानों है अम लग मोधी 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 वादमी पर समझेगा तब ने पर कैसे मंगा हो गया उसका करजात और रहा है मोधी ताव दिए दिए उसका सस्ता होगा पजाश ट्या लिटर खाई लूते रहा भी मोधी सर्गारू सब लूते रहा असरगान जो है ना अरुन सागो बोड़ देगा बिहार के तारापूर और कुसेश्वरस्थान में उपचुना होने हैं और इसको लेकर नॉमिनेशन की प्रक्रिया भी पूरी कर ली गई है इस वक्त हम है तारापूर के असरगंज बाजार में यहां पर लोगों से जानेंगे कि जिन्हों ने जिस प्रत्यासी ने भी नामांकन दाखिल किया है वो कैसे हैं और वो किन को चुन रहे हैं इस बार जो दोनों सीटों पर उपचुना होने हैं जदियू के लिए खासकर जीवन मरन का सवाल है हाला कि कॉंग्रेस, राज़त और जदियू ने भी यहां पर प्रत्यासी खरे कर दिये हैं कल सबका नामांकन पूरा हो चुका है आई हम तरापुर की जन्ता से जानते हैं कि वो किसको इस बार चुन रहे है कल नामांकन हो चुका है इस बार क्या लग रहा है उप्चुनाओं में किसको जीत मिल सकता है अरुन कुमार साथ लोकल निता है किस पार्टी से खरे हैं राज़त से और यहां का जन्ता तो 80-85 परसंट भोड़ मत्तान उसी को करेंगे अरुन कुमार साथ कैसे कैसे कंडिडेट इसके बारे में क्या ख्याल है जैसे जदियू के हैं राज़िप्टी इसलिए इसको अधिक मिलने जा रहा है लेकिन और देहाती छेतर में तो जदियू परत्यासे का भी भोड़ है इसी दोनों में टकर होगा अब तक कहना है कि जदियू और राज़द में राज़द और जदियू में ही संगर्थ होगा चाहिए दोनों में जो निकले इस बार तो अभी पता नहीं है दोगो तो निस्षीते हैं दोनों में टकर होगा कौन दोनों में अरुन सा और राजीप सिंग अरुन्सा रादिशिंग में तक्कर होगा और भी तो पाटी है वो सब का यहां नहीं चलेगा अरुन्सा काम की है कुछ है अब ही तो पहला थीक बार खड़ा हुआ है ना इसे पहले कुछ करते थो ठिकदारी करता है क्या करते हैं आप हम तो गाड़ी चलाते हैं टोटो चलाते हैं किसको तीछेगा हम लोग अभी सोचे नहीं है जो आगे बढ़ेगा उनको दे देंगे किस समीकरन यहां पर क्या लग रहा है किसका मजबूत है समीकरन अभी बन ही रहा है अभी किलियर नहीं कुछ का जखते हैं कुछ भी कुछ नहीं कुछ नहीं अभी सभी का आना जाना है सभी को मिल रहे हैं बात हो रही है जिनको सही लगेगा सही उमिद्वार को देख के दिया करेंगे विधाय को चुना तब ना क्या महाल है इस बार आप यहां गराम इस बार लालतेन का लालुजी आ रहा है फिर बिहार में सत्ता उबर के बिहार में कानु नित्री सुम्पर कोई विवस्ता नहीं है दारुब भीक रहार मार खारा है सिपाई लोग तो क्या है कुछ नह लालुजी आएगा तो सस्ता करेगा जालमूडी बेचते हैं अब लालुजी को फिल लाल्टेन जलेगा दिया में लाइन भी है निकितील इस बार डावेंग उपर से लाल्टेन को इस बार पक्का लाल्टेन सेर दो आग या बहार में आग या लाल्टेन इस बार होना पकीता है दूसर तालिस सीड में दूसर चालिस सीड लना रेगा लालू जी इस बार भी तो दोगो सीड पर हो गया लालू का लाल्टेन बार गया इस बार बहार में क्या कर इसको इस बार लगह रहा है लाल्टें और ऑपको जशाए इसा काहे ठीक है अब यहाँ है कि अनि यह लोग लालतन को जितानों है अब रस्टाचार कहां देश में हो रहा है सर अभी देख रहे गरीब आद में परिशन हैं हम लोग ओटो चलाते हैं इतना दिक्कत जेलते हैं लेकिन कुछ सुविधा तो कहां ने मिल रसरकार से अब और लोगों से बात करते हैं पान पान बेश्टे हैं किसको इस बार देने और क्या महुल लग रहा तारापुर में अमलब मोधी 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 एक दम प्योर भाजपा लग रहा है आँ बाजपा बाजपा यहां पे कौन है प्रत्यासी बाजपा से कोई रहे मोधी में सबस्पना प्रण गुन गता है मंहाई किया कुछ ने मंहाई है कौंगोरेश राजपा लग फिकता क्याता ओ increasesit गाइञे पफंटर क्या ठीथ Politics दो इसे करजा लैया। इसका गडे तो रहे मोधी हो तो तो दिकल रह गां पजाश टीचयालीर ुसका बलबाई को बुल ले बला सभ़ा किसको दीडे जिए लुब हम लग आपको देड़ें गालूंगाने कि जिए अनिया दॉब्रभी ला टेंचाप दो में लाल्टेंचाप दुए लाल्टेंचापगे लाल्टेंचाफ कीद लखां लाल्टेंचाप कित्क जोइख कुछू भीकास कुछ यह एक लालतियंट रादी जा देसेश्ट बढ़ा हो पार परेगे। सब परेगे आपके समय नियुट ऑप जित्समा सब ब्लूटे रहा हैं? अज सब लुटे रहा है है इसा इसा मन बहुत हैं प्रचुना है आपके विधान सभा में क्या लगता है इस पार क्या माहौल है कौन बिकास कोन कर सकता है क्या लगता है कि अफ्री साल अच्छा विकास करेंगे वो कुछ यहां पर पहले पाइले कुछ काम तो नहीं हुआ है लेकिन क्या भी हम लोगों का इस वारा और नॉमिने संट हो गया है कल और प्रत्यासी भी है तीन तीन नहीं यहां पर कॉंग्रेस भी अलग है क्यों कि सर अच्छे निता है विकास हुआ है कुछ तारापूर में से पहले कुछ जो जीते थे यहां पर 30 साल से जो इने ठीकदार से काम करते हैं कोई भी कास नहीं हुआ है सर तो सुना अपने तारापूर के असरगंज की जनता का मूड यहां पर जो बनिया समाज है ज्यादा जुकाओ राजद के जो प्रत्यासी है अरुन सा उनके पक्ष में जा रहा है बैरहाल चुनाओं के दौरान क्या होता है या देखना दिल्चस्प होगा आप बिग नियूस को सब्स्राइब कर ले और तारापूर विधान सभा की हरपल अपडेट के लिए तैयार है